अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आप लोगों के लिए एक ज़बरदस्त टिप लाई हूँ और ये बहुत ज़्यादा इसकी रिक्वेस्ट आ रही थी, तो आज मैं बनाऊंगी आपके लिए DIY dry shampoo बनाऊंगी। और जैसे हमें कहीं जाना है या फिर हम कहीं गए हुए हैं और हमें शावर लेने का टाइम नहीं मिल रहा है और हमारे बाल बहुत ज़्यादा ऑयली हैं, तो हम ये कर सकते हैं। इससे आपके बाल अच्छे हो जाएंगे और ऑयल ख़त्म हो जाएगा और ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको Shampoo करने की ना। और अगर हम ये बाज़ार से लेंगे तो बहुत महंगा मिलता है, अच्छा खासा महंगा होता है, अठारह से बीस डॉलर के अंदर होता है। ये एक बोतल होती है अठारह से बीस डॉलर के अंदर, तो लेकिन बच्चों को दिलाना पड़ता है। और ये मैंने लास्ट टाइम दिलाया था बच्चों को, तो वो अच्छा लगा बच्चों को, लेकिन जब मैंने घर में बनाया तो वो भी सेम काम कर रहा था, बच्चों को वो भी अच्छा लगा। तो मैं आज आप लोगों से भी शेयर करूँगी। यहाँ मैंने लिया है ऑल पर्पस फ्लावर, मैदा वन टेबल स्पून लेंगे, कॉर्नफ्लोर टू टेबल स्पून और थोड़ा सा हम कोकोआ पाउडर डालेंगे। आप अगर कोकोआ पाउडर डालना चाहें तो ये डाल लें, और अगर आप कॉफ़ी डालना चाहें तो कॉफ़ी भी डाल सकते हैं। बाज़ लोग दालचीनी डालते हैं, सिनेमन का पाउडर, तो वो भी यूज़ कर सकते हैं। और एक आपको स्प्रे चाहिए, मेरे पास स्प्रे तो नहीं है, तो मैंने सॉल्ट शेकर यूज़ किया था लास्ट टाइम भी, वो बना के मैंने बच्चों के ड्रेसिंग टेबल पे ही रख दिया था, तो आज भी मैं ये यूज़ करूँगी। ज़्यादा Shampoo करना सही नहीं है बालों के लिए, कम से कम वीक में दो दफ़ा Shampoo करें, या फिर इमरजेंसी है तो चले एक दिन छोड़ के एक दिन Shampoo कर लें, लेकिन कम से कम वीक में दो दफ़ा Shampoo करें। ज़्यादा Shampoo करने से बाल ख़राब होते हैं और बेरोनक हो जाते हैं। यह मैंने लिया एक खाली बॉल, टू टेबल स्पून ये और पर्पस फ्लावर, ये मैं डालूंगी एक टेबल स्पून। इसमें हम डालेंगे half table spoon cocoa powder, या फिर कॉफ़ी भी ले सकते हैं, और जो आपको सूट करे, जो आपके बालों से सूट करे वो भी ले सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा बेकिंग सोडा भी डालते हैं, लेकिन मैं बिल्कुल भी नहीं डालूंगी क्योंकि मुझे नहीं पता कि ये मैं कितने टाइम के लिए सर में लगा रही हूँ, तो मैं बिल्कुल नहीं डालूंगी क्योंकि हम फेस पे लगाते हैं या फिर हम हल्कों पे लगाते हैं अंडर आइज़ के नीचे, तो हम उसको दस मिनट या पाँच मिनट टाइम देते हैं। जो भी हम बेकिंग सोडे की चीज़ बनाते हैं तो हम उसको टाइम देते हैं कि हमें इस टाइम में इसको रिमूव करना है, लेकिन इसका हमें नहीं पता कि इसको हमें कितने देर बालों में रखना है, तो इसमें मैं नहीं डालूंगी बिल्कुल भी, और ना ही आप लोगों से कहूँगी कि आप लोग डालें। तो हम इसे अच्छा से मिक्स करेंगे। ये देखें, ये हमारा रेडी है।
और हम इसको किसी भी जार में भर लेंगे। ये हमारा रेडी हो गया। और ये देखिए जी, ये मैंने तीन दिन Shampoo नहीं किया तो मेरे बाल बिल्कुल पिचक गए और अजीब से लग रहे हैं। तो मैं आपको ये यूज़ करना बताऊंगी ताकि जो भी ऑयल है, ताकि जो भी ऑयल है वो अपने अंदर ये जज्ब कर ले। और ये बाल मेरे अब अलग-अलग नज़र आ रहे हैं। तो हम इसी तरह करेंगे, अपने बालों पे छिड़केंगे इसको और फिर फिंगर से मसाज करेंगे और फिर उसके बाद ब्रश कर लेंगे। तो ये जो मैंने बनाया है ये सारा ऑयल जज्ब कर लेगा, इसमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो आपके बालों को नुकसान पहुंचाए। आराम से करें, बेधड़क करें और शौक़ से करें। तो ज़्यादा Shampoo यूज़ नहीं करें, ये बनाएं और ख़ुद बना के अपनी ड्रेसिंग टेबल पे रख लें और यूज़ करें। देखिए जी मेरे बाल ये बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसे मैंने अभी Shampoo किया है। तो ये बिल्कुल भी अब ऑयल ही नहीं है, बिल्कुल भी चिपचिपे नहीं है और बिल्कुल सही लग रहे हैं अब मुझे बाल अपने। और आप लोगों को भी, अगर आप लोगों ने मेरी वीडियो पीछे करके देखना है तो देख लीजिएगा, अब मेरे बाल बिल्कुल सही लग रहे हैं और ऑयल जो था चिपचिपापन वो भी ख़त्म हो गया है और अब इस बाल और अब बाल बेहतर लग रहे हैं मुझे पहले से। तो ये Dry Shampoo बहुत अच्छा है, तो ये Dry Shampoo बहुत अच्छा है, इसे ज़रूर कीजिएगा। तो आप ये बनाइएगा, मुझे बताइएगा कैसा लगा। अच्छा लगे थम्स अप कीजिएगा, कमेंट दीजिएगा, मेरी वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। ये बहुत अच्छा है Dry Shampoo और इसके करने के बाद आपको, आपको बिल्कुल Shampoo की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये बनाएगा, मुझे बताएगा कैसा लगा। अच्छा लगे थम्स अप कीजिएगा, कमेंट दीजिएगा, मेरी वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर करें, मुझे सब्सक्राइब करें।
और अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो मुझे सब्सक्राइब करें। आप लोग आते हैं, मेरी वीडियो देखते हैं और बग़ैर लाइक किए, बग़ैर सब्सक्राइब किए, बग़ैर कमेंट दिए चले जाते हैं। लेकिन आज प्लीज़ आप लोग मुझे सब्सक्राइब करें और जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस चैनल पे आपको बहुत अच्छी आसान beauty tips मिलेंगी, जो सारी चीज़ें आपके घर में मौजूद होंगी। ये सारी चीज़ें आपके घर में मौजूद होंगी और बहुत अच्छा लगेगा। ये इतना ही अच्छा है जितना हम बाहर से ख़रीदते हैं। तो ये बहुत ईजी है, यूज़ करना भी आसान है। तो उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा लगे थम्स अप कीजिएगा, कमेंट दीजिएगा, मेरी वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। मेरा फेसबुक पेज है उसे लाइक कीजिएगा, rani beauty tips, वहाँ पे भी बहुत सारी वीडियो अपलोड है, वो भी देखिएगा। और अगर आप लोगों का कोई क्वेश्चन है इस वीडियो के मुतालिक या फिर मेरी किसी भी वीडियो के मुतालिक तो मुझे यूट्यूब पे कमेंट्स करें। और मेरा व्हाट्सअप नंबर है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ पे भी आप मुझसे कमेंट्स कर सकते हैं, वहाँ पे भी आप मुझसे कोई भी सवाल पूछ सकते हैं, लेकिन वो सिर्फ लेडीज़ का है। तो आप लोग ज्वाइन करें उसे भी। और whatsapp group है वो सिर्फ लेडीज़ का है, वहाँ पे जेंट्स नहीं है, तो वो लोग आप आराम से ज्वाइन करें और जो भी क्वेश्चन करना है मुझसे आराम से पूछ सकते हैं। और मुझे लाइक करें, सपोर्ट करें और मेरी वीडियो को ज़रूर ज़रूर अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर करें। और इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।